तो कैसे हो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं बिटकॉइन के बारे में, बिटकॉइन अपडेट के बारे में। जैसे कि आप सबको पता है कि अभी कितना डंप आया, आया था मार्केट में। अभी भी मतलब बिटकॉइन काफ़ी नीचे है, बट फिर भी थोड़ा रिकवर हुआ है, बट फिर भी वो वॉल्यूम नहीं है बिटकॉइन में जो होनी चाहिए थी। और दूसरी बात कि आप सब जानते ही होंगे कि अभी बड़े बड़े यूट्यूबर सब लोग यही कह रहे हैं कि बिटकॉइन 25K तक जा सकता है, जिसके चांसेस बहुत ज़्यादा ज़्यादा लग रहे हैं। और पॉसिबिलिटी भी यही है कि हो सकता है कि जा चला जाए बिटकॉइन 25K पे, बट आपको 25K का वेट नहीं करना। मैंने बहुत सारे लोग देखे, बहुत सारे मेरे पास मैसेज आ रहे हैं कि वो 25K के ही वेट पे हैं, तो ऐसा नहीं करना। मतलब जा सकता है बट 100% गारंटी या श्योरिटी नहीं है कि 100% जाएगा ही बिटकॉइन पच्चीस हज़ार पे। तो मतलब हो सकता है कि बिटकॉइन तीस हज़ार पे जाके फिर एक बड़ा पंप ले ले, तो उसके बाद नीचे आए ही ना, तो ऐसा हो सकता है कि ज़रूरी नहीं कि पच्चीस हज़ार जाए, कि प्रेडिक्शन है ये टीए के वजह से कि हाँ टेक्निकल एनालिसिस के ऊपर कि हो सकता है ऐसा भी, बहुत ज़्यादा चांसेस हैं जाने के, पर फिर भी सिर्फ आप उसके हिसाब से लेके बैठो तो ये ठीक नहीं होगा। क्या आप मतलब बिल्कुल बाय ही नहीं कर रहे, फिर बाद में मार्केट अप में जाएगा तो फिर आप सोचोगे कि नहीं मैंने तो बिल्कुल कुछ लिया ही नहीं, आपका कुछ प्रॉफिट ही नहीं हुआ। तो फिर इन सब चीज़ों से अच्छा है कि आप थोड़ा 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 आप बाय करते रहो और डॉलर कॉस्ट एवरेज करते रहो डीसीए, तो इससे आपका ना ज़्यादा लॉस होगा ना ही आपका कोई चांस मिस होगा। हाँ कुछ देखो, अगर मान लो बिटकॉइन पच्चीस हज़ार पे भी चला जाता है तो आप उस टाइम पे भी थोड़ी बाय कर लो, और आप पहले भी आपने थोड़ी बाय कर रखी है। यहाँ पे तो आप एक रिस्क लेके चल रहे हो ना बहुत बड़ा, कि अगर बिटकॉइन पच्चीस डॉलर पे आएगा तभी मैं हंड्रेड परसेंट बाय करूँगा, बट अगर मान लो बिटकॉइन पच्चीस हज़ार डॉलर पे नहीं आया तो फिर आपने तो कुछ बाय नहीं करा, उसके बाद वो पंप लेगा तो आप फिर उसके बाद हाई प्राइस में आप बाय करोगे अगर आप करोगे तो। तो देखो यहाँ पे कोई पॉसिबिलिटी नहीं है हंड्रेड परसेंट कि हाँ पच्चीस हज़ार जाएगा ही, हो सकता है अट्ठाईस हज़ार पे जाके वापस आ जाए, आ, उसके बाद हो सकता है तीस हज़ार पे, या हो सकता है अभी जो इसने डिप, डिप में चल रहा है इसके बाद ये पंप कर जाए, तो कुछ भी हो सकता है। वैसे अभी ग्रे स्केल जो अनलॉक होने वाला है उसमें चांसेस हैं कि बिटकॉइन चला जाए, तो बट आपको थोड़ी डिप मिले आप थोड़ा बाय करो, ये मत करो कि आप सिर्फ उसी के वेट में रहो कि नहीं पच्चीस हज़ार जाएगा तो मैं उसी में बाय करूँ। तो मैं यही बताना चाह रहा था, बहुत सारे लोग आप पच्चीस हज़ार के वेट में रुके हैं, तो मुझे लगा कि ये बताना ठीक रहेगा। बहुत सारे लोग पच्चीस हज़ार के वेट में ही रुके हुए हैं, तो ज़रूरी नहीं कि पच्चीस हज़ार पे ही आएगा, वो हो सकता है कि पच्चीस हज़ार से ऊपर भी हो, पच्चीस हज़ार अट्ठाईस हज़ार पे भी आ सकता है, तो कुछ भी हो सकता है। तो आप और एक और चीज़ कि आप सिर्फ किसी एक कॉइन में इन्वेस्ट मत करना। बहुत सारे लोग पूछे कोई ऐसा कॉइन बता दो जो एक साल दो साल के लिए मैं छोड़ दूँ, तो आँख बंद करके, ऐसे कोई कॉइन नहीं है। और किसी के कहने पे तो बिल्कुल मत आना, कोई भी यूट्यूबर हो चाहे देखो, अपना रिस्क अपने हिसाब से लो। अगर मैं आपको कुछ बताता हूँ तो वो मेरे हिसाब से है, मैं आपको थोड़ा अच्छे से जानता नहीं कि आप क्या होगा, आपका बजट कितना है, आप कितना रिस्क बर्दाश्त कर सकते हो। तो वो सब चीज़ें आपको खुद डिसाइड करनी पड़ेगी कि आपको, आप कितना रिस्क ले सकते हो। तो अपना रिस्क खुद से डिसाइड करना चाहिए, आप ना मेरे ना किसी के भी कहने पे। और रही बात किसी एक कॉइन के भरोसे मत बैठना, चाहे वो कोई सा भी कॉइन हो, कितना भी अच्छा कॉइन हो। तो आप तीन चार पाँच छः ऑप्शन रखो जो कि अच्छे सॉलिड कॉइन हो, मतलब जिनका फंडामेंटल स्ट्रांग हो। तो ऐसे कॉइन रखो कि अगर इसमें नहीं तो उसमें, उसमें नहीं तो उसमें, किसी ना किसी में आपको प्रॉफिट होगा और आप अच्छा रिटर्न लेके जाओगे। तो ऐसा होगा। नहीं तो बहुत सारे लोग आपको, आपने देखे होंगे कमेंट वगैरह में वीडियो के कि हाँ मैं अभी भी सेवेंटी परसेंट लॉस में हूँ या फिर थर्टी परसेंट लॉस में हूँ, फिफ्टी परसेंट लॉस में हूँ। तो वो उनकी चॉइस गलत थी। ऐसा नहीं है कि इस मार्केट में सब लॉस में जाते हैं, बहुत ने बहुत कमाया है, बहुत कम पैसों में बहुत ज़्यादा प्रॉफिट लिया है। तो आपकी चॉइस के ऊपर है कि आपने कौन सा कॉइन कितने लिए, कब कब बाय करा है। बहुत से लोगों का क्या होता है, अच्छे कॉइन अच्छे प्रोजेक्ट ले लिए या फिर कोई भी प्रोजेक्ट ले लिया, उसका वो बहुत अच्छा पीक पे आ गया, बहुत अच्छा रिटर्न दे रहा है वो, but seventy percent eighty percent two X three X, but फिर भी वो और वेट के रह, और वेट करते हैं कि नहीं शायद थोड़ा और हो जाए, थोड़ा और हो जाए। तो इस चक्कर में नहीं रुकना आपको। आप देखो, अगर आप, आप thirty fifty thirty forty percent में भी अगर आप खुश नहीं हो तो आप टू एक्स थ्री एक्स में भी खुश नहीं हो पाओगे। तो आपको ये चीज़ की आदत डालनी पड़ेगी कि यहाँ पे इमोशन से नहीं, आपको यहाँ पे आपको दिमाग से चलना है कि ये देखो, आपको पता है सबसे ज़्यादा समझदारी वाला एक तरीके से गेम कह दो इसे, तो सबसे समझदारी वाली चीज़ है ये। तो अगर आप इसमें बेवकूफ़ी करोगे तो आप के लिए नहीं है क्रिप्टो मार्केट, आप फिर कोई दूसरी चीज़ देखो, अब जॉब वगैरह, क्योंकि बहुत ज़्यादा रिस्की हो सकता है। बहुत लोगों ने बहुत बहुत कुछ गंवा दिया है इसमें और बहुत लोगों को बहुत कुछ मिल गया है इससे। तो अब आपको डिसाइड करना है इसमें कि आपको क्या करना है, आपको अपना सब कुछ मतलब बर्बाद करना है या फिर नहीं। तो इसलिए किसी के कहने सुनने पे मत आना फर्स्ट, और दूसरी बात, जो भी कॉइन लेना किसी एक कॉइन के ऊपर मत रहना और अपना रिस्क अपने हिसाब से सोच समझ के करना। ये नहीं कि सारा पैसा लगा दो या फिर लोन वगैरह पे ले लो, तो हिसाब से करना। फ्यूचर बहुत अच्छा है क्रिप्टो का, बट वो ये है टाइम लगता है सब चीज़ों में, रातों रात कुछ नहीं हो जाता। ये सब फिल्मों में अच्छा लगता है। तो फिर मिलते हैं फ़िलहाल नेक्स्ट वीडियो में। और हाँ, कि ग्रे स्केल की डेट मैं आपको बता दूं कि अराउंड बारह तारीख से उन्नीस तारीख तक ग्रे स्केल अनलॉकिंग पीरियड चलने वाला है। तो इस बीच आपको डंप देखने को मिल सकता है, बट अगर आपके पास अच्छे प्रोजेक्ट हैं तो आप होल्ड करना, पैनिक में आके सेल आउट मत कर देना उसे, तो ये आपका बहुत बड़ा लॉस हो सकता है। क्योंकि मार्केट कब पंप हो जाए उसके बाद कुछ पता नहीं, और कितना ऊपर जाएगी ये भी कोई आइडिया नहीं लगाया जा सकता। बिटकॉइन का ही अकेला बताया जा रहा है कि एक लाख डॉलर टच कर सकता है। तो अगर बिटकॉइन एक लाख एक लाख डॉलर जाता है तो सोचो आपके बाकी अल्ट्स का क्या होगा।
तो इसलिए सब चीज़ों में मतलब पैनिक मत क्रिएट करना। अगर मार्केट डिप जाए तो ये बहुत अच्छा टाइम होता है बाय करने का। तो आप जितना हो सके उतने कॉइन्स अच्छे अच्छे अभी अभी से आप अपने वॉच लिस्ट में रखो और जैसे जैसे उसकी प्राइस आपकी नीचे आती है आप उसे बाय करो। आपको प्राइस समझ में नहीं आती कौन से प्राइस पे बाय करना है तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हो। तो ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, आप देख सकते हो, Crypto Station Hindi ओरिजिनल। अभी हमारा नया चैनल है तो आप देख सकते हो, आप चैनल ज्वाइन कर लो। मैं आपको पता है यहाँ पे आप देखो मैं सिग्नल्स वगैरह भी देता रहता हूँ और ये हमारा बिल्कुल फ्री चैनल है, आपको फ्री सिग्नल्स मिलेंगे हर छोटी बड़ी अपडेट। अभी इलॉन मस्क का ट्वीट जो आया था वो भी मैंने अपडेट दे दिया था सबसे पहले, क्योंकि वीडियो में सब कुछ बना वीडियो बनाना सब कुछ इतनी जल्दी पॉसिबल नहीं होता। तो हाँ, इससे अच्छा सबसे अच्छा आसान तरीका होता है सबसे पहले आपको अपडेट करने के लिए कि हम आपको एक टेलीग्राम पे अपडेट दे दें, तो सबसे आसान तरीका होता है। तो इसलिए आप हमें टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर लें और वीडियो पसंद आई तो लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।